जनता दल यूनाइटेड के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व केंद्रीय मंत्री शरद यादव का गुरुवार रात गुरुग्राम के फोर्टिस अस्पताल में निधन हो गया। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने सुबह उनके घर पहुंचकर श्रद्धांजलि अर्पित की। राहुल गांधी शरद यादव के परिजनों से भी मिले। शरद यादव की बेटी और कांग्रेस नेता सुभाषिनी राज राव राहुल गांधी से गले मिलकर फूट फूट कर रो पड़े। राहुल गांधी उन्हें संभालते हुए नजर आए। राहुल गांधी ने कहा, मैंने शरद यादव जी से राजनीति के बारे में बहुत कुछ सीखा। आज उनके निधन से मुझे दुख है। मेरी दादी के साथ उनकी काफी ज्यादा राजनीतिक लड़ाई हुई थी, मगर उनके बीच सम्मान का रिश्ता था। उन्होंने मुझे जो बताया वो रिश्तों की शुरुआत थी। राजनीति के बारे में मैंने बहुत कुछ सीखा। शरद यादव जी नहीं रहे, उन्होंने राजनीति में अपनी इज्जत बनाई, क्योंकि राजनीति में सम्मान खोना बहुत आसान है। शरद यादव को काफी लंबे समय से गुर्दे की बीमारी थी। सांस लेने में तकलीफ होने पर उन्हें गुरुग्राम के फोर्टिस अस्पताल में भर्ती कराया गया। शरद यादव के निधन की सूचना उनकी बेटी सुभाषिनी यादव ने फेसबुक पर दी। वो पचहत्तर साल के थे। शरद यादव ने सात बार लोकसभा का चुनाव जीता, राज्यसभा के तीन बार सांसद रहे। शरद यादव ने जयप्रकाश नारायण से राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी के साथ तक राजनीति की। इमरजेंसी के दौरान वे जेल भी गए। उनके निधन पर पीएम मोदी समेत कई नेताओं ने श्रद्धांजलि अर्पित की। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव ने शुक्रवार को सिंगापुर से एक वीडियो संदेश में शरद यादव के निधन पर शोक व्यक्त किया। दिवंगत नेता के लिए ट्विटर पर एक वीडियो पोस्ट करते हुए लालू यादव भावुक हो गए। लालू यादव इस समय सिंगापुर में अपनी किडनी का इलाज करा रहे हैं।